राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज हम भगवती स्वाहा, भगवती स्वधा और भगवती दक्षिणा के महात्म्य का श्रवण करेंगे। एक बार नारद मुनि भगवान नारायण से बोले कि हे प्रभु, आप रूप, गुण, यश, तेज एवं कांति से संपन्न हैं। आप मेरे लिए साक्षात नारायण भगवान हैं। आप ही ज्ञानियों, सिद्धों, योगियों, तपस्वियों और वेद वेताओं में श्रेष्ठ है। हे प्रभु, आज आप मुझे भगवती स्वाहा, भगवती स्वधा और भगवती दक्षिणा के महात्म्य को सुनाइए। तब भगवान नारायण बोले कि हे देवऋषि, षष्ठी के समय का यह प्रसंग है। देवताओं को भोजन नहीं मिल रहा था, अतः वे सभी देवता ब्रह्मलोक में ब्रह्मा जी की सभा में गए। वहां जाकर उन्होंने अपने आहार के लिए ब्रह्मा जी से प्रार्थना करी। उनकी बात सुनकर ब्रह्मा जी बोले कि ब्राह्मण लोग जो हवन करेंगे उसी से तुम्हारे भोजन की व्यवस्था हो जाएगी। भगवान नारायण बोले कि हे मुनिवर, ब्राह्मण क्षत्रिय वर्ण भक्ति पूर्वक जो हवन करते थे वह देवताओं को उपलब्ध नहीं हो रहा था। इसी से उदास होकर ब्रह्म सभा में सभी देवता गए। वहां जाकर उन्होंने आहार न मिलने का कारण बतलाया। ब्रह्मा जी ने देवताओं की बात सुनकर ध्यान पूर्वक भगवान श्री कृष्ण की शरण ली। तब भगवान ने उन्हें आदेश दिया, उसके अनुसार ध्यान करके ब्रह्मा जी भगवती मूल प्रकृति की उपासना करने लगे। तब सर्वशक्ति स्वरूपिणी भगवती स्वाहा भगवती भुवनेश्वरी की कला से प्रकट हुई। उन परम सुंदरी देवी के श्री विग्रह की सुंदर श्याम कांति थी। वे मनोहारिणी देवी मुस्कुरा रही थी। भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए व्यग्र चित्र वाली भगवती स्वाहा ने ब्रह्मा जी से कहा कि हे श्री ब्राह्मण, तुम वरदान मांगो। तब ब्रह्मा जी ने भगवती के वचन सुनकर कहा कि हे देवी, तुम परम सुंदरी अग्नि की दाहिका शक्ति होने की कृपा करो। तुम्हारे बिना अग्नि आहुतियों को भस्म करने में असमर्थ है। जो मानव मंत्र के अंत में तुम्हारे नाम का उच्चारण करके देवताओं के लिए हवन पदार्थ अर्पण करेंगे, वह देवताओं को सहज ही उपलब्ध हो जाएगा। हे अंबिके, तुम सर्वसम्मति से सर्व रूपा श्री रूपिणी देवी अग्नि की पत्नी बन जाओ। देवता और मनुष्य सदा तुम्हारी पूजा किया करेंगे। ब्रह्मा जी की बात सुनकर भगवती स्वाहा उदास हो गई। उन्होंने स्वयं अपना अभिप्राय ब्रह्मा जी को व्यक्त किया। भगवती स्वाहा ने ब्रह्मा जी से कहा कि हे श्री ब्राह्मण, मैं दीर्घ काल तक तपस्या करके भगवान श्री कृष्ण की उपासना करूंगी। उन पर ब्रह्म भगवान श्री कृष्ण के अतिरिक्त जो कुछ भी है वह सब स्वप्नवत केवल भ्रम है।
हे ब्राह्मण, तुम जगत की रक्षा करते हो। शंकर ने मृत्यु पर विजय प्राप्त कर ली है। शेषनाग अखिल विश्व को धारण करते हैं। धर्म को धार्मिक पुरुषों को जानने की योग्यता प्राप्त है। गणेश संपूर्ण देव समाज में सर्वप्रथम पूजनीय है। प्रकृति देवी सर्व पूज्या है। यह सब उन भगवान श्री कृष्ण की उपासना का ही फल है। सभी देवता सम्यक प्रकार से श्री कृष्ण की उपासना कर चुके हैं। भगवान श्री कृष्ण के सेवक होने से ही ऋषियों और मुनियों को सर्वत्र सम्मान मिलता है। अतः मैं भी एक बार परम प्रभु श्री कृष्ण के चरण कमलों का चिंतन करना चाहती हूँ। ब्रह्मा जी से ऐसा कहकर कमल मुखी देवी स्वाहा भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए तपस्या करने चली गई। फिर वे एक पैर पर खड़ी होकर श्री कृष्ण का ध्यान करने लगी और बहुत वर्षों तक कठोर तप करने लगी। तब प्रकृति से परे निर्गुण पर ब्रह्म श्री कृष्ण के उन्हें दर्शन प्राप्त हुए। भगवान के परम कमनीय सौंदर्य को देखकर सुरूपिणी देवी स्वाहा मूर्छित हो गई। उन कामुकी देवी ने कामेश प्रभु को बहुत समय के बाद देखा था। चिरकाल तक तपस्या करने के बाद क्षीण शरीर वाली देवी स्वाहा के अभिप्राय को भगवान श्री कृष्ण समझ गए। उन्होंने उठकर अपने अंक में उसे बिठा लिया और कहा कि हे कांते, तुम वाराह कल्प में मेरी प्रिया बनोगी। तुम्हारा नाम नाग्नजीति होगा। राजा नग्नजीत तुम्हारे पिता होंगे। इस समय तुम दाहिक शक्ति से संपन्न होकर अग्नि की पत्नी बन जाओ। मेरे प्रसाद से तुम मंत्रों का अंग बनकर पूजा प्राप्त करोगी। अग्निदेव तुम्हें अपनी पत्नी बनाकर भक्ति भाव से पूजा करेंगे। तुम परम रमणीय देवी को उनके साथ हास विलास करने का अवसर प्राप्त होगा। इस प्रकार देवी स्वाहा से संभाषण करके भगवान श्री कृष्ण अंतर्ध्यान हो गए। फिर उनकी आज्ञा के अनुसार अग्निदेव आए। सामवेद में कही गई विधि से जग जननी भगवती का ध्यान करने लगे। उसके बाद देवी की भली भांति पूजा और स्तुति करी। उसके बाद भगवती स्वाहा और अग्निदेव का विवाह संस्कार संपन्न हो गया। देवताओं के वर्ष से सौ वर्ष तक वे आनंद से रहने लगे। परम सुखप्रद निर्जन देश में समय रहते देवी स्वाहा अग्निदेव के तेज से गर्भवती हो गई। बारह दिव्य वर्षों तक वे उस गर्भ को धारण किए रही। उसके बाद दक्षिणा अग्नि, गार्हपत्याग्नि, आहवनीय अग्नि के क्रम से मन को मुग्ध करने वाले परम सुंदर पांच पुत्र उनसे पैदा हुए। तब ऋषि, मुनि, ब्राह्मण, क्षत्रिय आदि सभी श्रेष्ठ वर्ण स्वाहांत मंत्रों का उच्चारण करके अग्नि में हवन करने लगे और देवताओं को वह आहार रूप में प्राप्त होने लगा। जो पुरुष स्वाहा युक्त प्रशस्त मंत्र का उच्चारण करते हैं उसे केवल मंत्र पढ़ने मात्र से ही सिद्धि प्राप्त हो जाती है। जिस प्रकार विषहीन सर्प, वेदहीन ब्राह्मण, पति सेवा विहीन स्त्री, विद्याहीन पुरुष, फल एवं शाखाहीन वृक्ष निंदा के पात्र हैं, वैसे ही स्वाहाहीन मंत्र भी निंदनीय है। ऐसे मंत्र से किया हुआ हवन कोई फल नहीं देता। फिर तो सभी ब्राह्मण संतुष्ट हो गए, देवताओं को आहुतियां मिलने लगी। भगवती स्वाहा से संबंध रखने वाला इस प्रसंग को जो कोई भी सुनेगा उसे सुख प्राप्त होगा और मरने के बाद मोक्ष की प्राप्ति होगी। तब नारद मुनि भगवान नारायण से बोले कि हे प्रभु, अब आप मुझे भगवती स्वाहा की पूजन की विधि भी बताइए, ध्यान एवं स्रोत बताने की भी कृपा कीजिए। तब भगवान नारायण बोले कि हे मुनिवर, भगवती स्वाहा के ध्यान, स्रोत और पूजा का जो विधान सामवेद में कहा गया है वही मैं तुमसे कहता हूँ, तुम सावधान होकर सुनो। पुरुष को चाहिए कि फल प्राप्त करने के लिए संपूर्ण यज्ञों के आरंभ में शालिग्राम की प्रतिमा का अथवा कलश पर यत्न पूर्वक भगवती स्वाहा का पूजन करके यज्ञ आरंभ करें। देवी स्वाहा अंगमय मंत्रों से संपन्न है। इनका दिव्य विग्रह मंत्र सिद्धि स्वरूप है। ये स्वयं सिद्ध कल्याणमयी तथा मनुष्यों को सिद्धि और कर्म फल प्रदान करने वाली है। हे मुनिवर, यूं ध्यान करके मूल मंत्र से पाद्य आदि अर्पण करने के पश्चात स्रोत का पाठ करने से मनुष्य को संपूर्ण सिद्धियां सुलभ हो जाती है। हे नारद, मूल मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं वहीं जायाए देवे स्वाहा। इस मंत्र से भक्ति पूर्वक जो भगवती स्वाहा की पूजा करता है उसके सारे मनोरथ उसी क्षण पूरे हो जाते हैं। अग्निदेव बोले कि स्वाहा वहिनी प्रिया वहीन जाया संतोषकारिणी शक्ति क्रिया कालदात्री परिपाक करी धुव्रा गति नरदाहिका दहन क्षमा संसार सार रूपा घोर संसार तारिणी देव जीवन रूपा देव पोषण कारिणी। ये सोलह नाम भगवती स्वाहा के हैं। इसे पढ़ने वाला पुण्य आत्मा पुरुष इस लोक और परलोक दोनों में सिद्धियां प्राप्त करता है। उनका फिर कोई भी कार्य अधूरा नहीं रहता। इस षोडश नाम के प्रभाव से अपुत्री पुत्रवान भार्याहीन व्यक्ति प्रिय भार्या संपन्न हो जाता है। भगवान नारायण आगे बोले कि हे मुनिवर, अब भगवती स्वधा का उपाख्यान कहता हूँ, तुम ध्यान से सुनो।
पितरों के लिए यह तृप्तिप्रद एवं श्राद्ध अन्न के फल को बढ़ाने वाला है। जगत सृष्टा ब्रह्मा ने सृष्टि के आरंभ में सात पितरों का सर्जन किया। चार तो मूर्तिवान थे और तीन तेज स्वरूप थे। उन सातों सुख रूपी मनोहर पितरों को देखकर उनके भोजन के लिए श्राद्ध तर्पण पूर्वक दिया हुआ पदार्थ निश्चित किया गया। स्नान, तर्पण, श्राद्ध, देव पूजन तथा प्रतिदिन त्रिकाल संध्या यह ब्राह्मणों का परम कर्तव्य है। यह बात श्रुति में प्रसिद्ध है। जो ब्राह्मण नित्य त्रिकाल संध्या, श्राद्ध, तर्पण, बलि, वेद ध्वनि नहीं करता, उसे अजगर सर्प के समान समझना चाहिए। देवी की सेवा से वंचित तथा भगवान को बिना भोग लगाए खाने वाला व्यक्ति जीवन पर्यंत अपवित्र रहता है, उसे कोई भी शुभ कार्य करने का अधिकार नहीं है। यो ब्रह्मा जी तो पितरों के आहारात श्राद्ध आदि का विधान करके चले गए, परंतु ब्राह्मण प्रभृति व्यक्तियों के लिए ये कव्य पदार्थ पितर पा नहीं सकते थे। अतः वे सभी क्षुधा शांत न होने के कारण उदास होकर ब्रह्मा जी की सभा में गए। उन्होंने वहां जाकर ब्रह्मा जी को सारी बात बताई। तब उन महाभाग विधाता ने एक परम सुंदर मानसी कन्या प्रकट करी। सैकड़ों चंद्रमा की प्रभा के समान मुख वाली वह देवी रूप और यौवन से संपन्न थी। उस साध्वी देवी में विद्या, गुण, बुद्धि सम्यक प्रकार से मौजूद थे। श्वेत चंपा के समान उसका उज्जवल वर्ण था। वह रत्नमय भूषणों से विभूषित थी। मूल प्रकृति भगवती जगदम्बा की अंशभूता वह देवी मुस्कुरा रही थी। सदा विशुद्ध वर देने वाली एवं कल्याण स्वरूपिणी उस सुंदरी का नाम स्वधा रखा गया। वह अपने चरण कमलों को शतदल कमल पर रखे हुए थी। उसके मुख और नेत्र विकसित कमल के समान सुंदर थे। उसे पितरों की पत्नी बनाया गया। ब्रह्मा जी ने पितरों को संतुष्ट करने के लिए इस तुष्टि स्वरूपिणी को पत्नी रूप में उन्हें सौंप दिया। साथ ही अंत में स्वधा लगाकर मंत्रों का उच्चारण करके पितरों के उद्देश्य से पदार्थ अर्पण करना चाहिए। यह गोपनीय बात भी ब्राह्मणों को बतला दी। तब से ब्राह्मण उसी क्रम से पितरों को कव्य प्रदान करने लगे। देवताओं के लिए वस्तुदान में स्वाहा और पितरों के लिए स्वधा शब्द का उच्चारण श्रेष्ठ माना जाता है। उस समय देवता, पितर, ब्राह्मण, मुनि और मानव इन सब ने बड़े आदर के साथ शांत स्वरूपिणी भगवती स्वधा की पूजा और स्तुति करी। देवी के वर प्रसाद से वे सब के सब बड़े ही संतुष्ट हो गए। उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो गई। इस प्रकार भगवती स्वधा के संपूर्ण उपाख्यान का वर्णन मैंने तुमसे कहा। उसके बाद नारद मुनि बोले कि वेद वेताओं में श्रेष्ठ हे प्रभु, अब मैं भगवती स्वधा की पूजा का विधान, ध्यान और स्रोत सुनना चाहता हूँ। तब भगवान नारायण नारद मुनि से बोले कि हे देव ऋषि, देवी स्वधा का ध्यान स्तवन मंगलमय है।
आश्विन मास के कृष्ण पक्ष में त्रयोदशी तिथि को मघा नक्षत्र में अथवा श्राद्ध के दिन यत्न पूर्वक भगवती स्वधा की पूजा करके उसके बाद श्राद्ध करना चाहिए। जो बुद्धि का अभिमानी ब्राह्मण स्वधा देवी की उपासना न करके श्राद्ध करता है, उसके श्राद्ध और तर्पण सफल नहीं होते। भगवती स्वधा ब्रह्मा जी की मानसी कन्या है। यह सदा तरुणा अवस्था में संपन्न रहती है। पितर सदा इनकी पूजा करते हैं। इन्हीं की कृपा से श्राद्धों का फल मिलता है। ऐसी इन देवी की मैं उपासना करता हूँ। इस प्रकार ध्यान करके शिला अथवा मंगलमय कलश पर इनका आवाहन करना चाहिए। इनका मूल मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं क्लीं स्वधा देव्य स्वाहा। इस मंत्र का उच्चारण करके ब्राह्मण इनकी पूजा, स्तुति और प्रणाम करें। ब्रह्मपुत्र विज्ञानी है नारद, अब स्रोत सुनो। यह स्रोत मानवों के लिए संपूर्ण अभिलाषा प्रदान करने वाला है। पूर्व काल में ब्रह्मा जी ने इसका पाठ किया था। हे नारद, स्वधा शब्द के उच्चारण मात्र से मानव तीर्थ स्नान किया हुआ माना जाता है। संपूर्ण पापों से मुक्त होकर वाजपेयी यज्ञ के फल का अधिकारी हो जाता है। स्वधा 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 यदि इस प्रकार तीन बार कोई स्मरण कर ले तो श्राद्ध, बलि और तर्पण के फल पुरुष को प्राप्त हो जाते हैं। श्राद्ध के अवसर पर जो पुरुष सावधान होकर स्वधा देवी के स्रोत का श्रवण करता है, वह श्राद्ध का फल पा लेता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। जो मानव स्वधा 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 इस पवित्र नाम का त्रिकाल संध्या के समय पाठ करता है, उसे पुत्रों और सद्गुणों से संपन्न विनीत पतिव्रता प्रिय पत्नी प्राप्त होती है। हे देवी, तुम पितरों के लिए प्राणतुल्या और ब्राह्मणों के लिए जीवन स्वरूपिणी हो। तुम्हें श्राद्ध की अधिष्ठात्री देवी कहा गया है। तुम्हारी ही कृपा से श्राद्ध, तर्पण आदि के फल मिलते हैं। हे सुव्रते, तुम्हारा विग्रह नित्य सत्य पुण्यमय है। तुम षष्ठी के समय में प्रकट होती हो और प्रलय काल में तुम्हारा तिरोभाव भी हो जाता है। तुम प्रणव स्वरूपा स्वस्ति स्वाहा स्वधा दक्षिणामयी देवी को नमस्कार है। चारों वेदों द्वारा कर्मफल को संपन्न करने के लिए तुम निरूपित हुई हो। कर्मों की पूर्ति के लिए ही ईश्वर ने तुम्हारे ये चार रूप बनाए हैं। इस प्रकार देवी स्वधा की महिमा गाकर ब्रह्मा जी अपनी सभा में विराजमान हो गए। इतने में सहसा भगवती स्वधा उनके सामने प्रकट हो गई। तब पितामह ने उन कमल नयनी देवी को पितरों के लिए समर्पित कर दिया। उन देवी की प्राप्ति से पितर अत्यंत प्रसन्न हुए, वे आनंद से विवल हो गए। यही भगवती स्वधा का पुनीत स्रोत है जो मनुष्य देवी स्वधा के इस स्रोत का श्रवण करता है, उसे मानो संपूर्ण तीर्थों में स्नान कर लिया हो, इतना फल मिल जाता है। उसके बाद भगवान नारायण नारद मुनि से बोले कि हे नारद, अब मैं तुम्हें भगवती दक्षिणा के महात्म्य को सुनाता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। प्राचीन काल की बात है, गोलोक में भगवान श्री कृष्ण की प्रेयसी एक गोपी थी। उसका नाम सुशीला था। उसे राधा की प्रधान सखी होने का सौभाग्य मिला। वह धन्य मान्य मनोहर अंग वाली गोपी परम सुंदरी थी। सौभाग्य में वह लक्ष्मी के समान थी। उसमें पतिव्रत्य के सभी शुभ लक्षण मौजूद थे। वह साध्वी गोपी विद्या गुण उत्तम रूप से सदा सुशोभित थी। कलावती, कोमलांगी, कांता, कमल लोचना, सुशोणी, सुस्तनी, श्यामा, न्यग्रोधप में मंडिता, ये सभी विशेषण उसमें मौजूद थे। उसका प्रसन्न मुख सदा मुस्कान से भरा रहता था। रत्न में अलंकार उसकी शोभा बढ़ाते थे। बिंबाफल के समान लाल लाल उसके होठ थे। हंस के समान गंभीर गति से चलने वाली वह कामिनी सुशीला रति शास्त्र का सम्यक ज्ञान था। भगवान श्री कृष्ण उसे प्रेम करते थे। वह भी उनके भाव के अनुसार ही व्यवहार करती थी। एक समय परमेश्वरी श्री राधा ने सुशीला को कह दिया कि आज से तुम गोलोक में नहीं आ सकोगी। उसके बाद श्री कृष्ण वहां से अंतर्ध्यान हो गए। तब देव देवेश्वरी भगवती श्री राधा रासमंडल के मध्य रासेश्वरी भगवान श्री कृष्ण को जोर जोर से पुकारने लगी, परंतु भगवान ने उसे दर्शन नहीं दिए। तब तो श्री राधा अत्यंत विरह कातर हो गई। उन साध्वी देवी को विरह का एक एक क्षण करोड़ों युग के समान प्रतीत होने लगा। उन्होंने करुण प्रार्थना करी कि हे श्री कृष्ण, हे श्याम सुंदर, आप मेरे प्राणनाथ हैं। मैं आपके प्रति प्राणों से भी बढ़कर प्रेम करती हूँ। आप शीघ्र यहाँ पधारने की कृपा करें। आप मेरे प्राणों के अधिष्ठाता देव हैं। आपके बिना अब ये प्राण नहीं रह सकते। स्त्री पति के सौभाग्य पर गर्व करती है। पति के साथ प्रतिदिन उसका सुख बढ़ता रहता है। उसे धर्म पूर्वक पति की सेवा में ही तत्पर रहना चाहिए। कुलीन स्त्रियों के लिए बंधु, अधिदेवता, आश्रय, परम संपत्ति स्वरूप तथा सदा स्नेहदान करने के लिए प्रस्तुत मूर्तिमान विग्रह एकमात्र पति ही है। पतिव्रताएं स्वामी को सम्मान प्रदान करने के लिए उनसे धर्म, शाश्वत सुख, प्रीति, शांति, सम्मान प्राप्त करती हैं। स्वामी ही स्त्री के लिए सर्वस्व है। उसी की कृपा से बांधव बढ़ते हैं। वह केवल पति ही नहीं, किंतु समय पर पड़ने वाले वही उसका परम बंधु भी है। उसे भरण करने से भर्ता, पालन करने से पति, शरीर का शासन होने से स्वामी, कामना की पूर्ति करने से कांत कहते हैं। वह सुख की वृद्धि करने से बंधु, प्रीति प्रदान करने से प्रिय, ऐश्वर्य का दाता होने से ईश, प्राण का स्वामी होने से प्राणनायक तथा रति सुख प्रदान करने से रमण कहलाता है।
अतः कुलीन स्त्रियों के लिए पति से बढ़कर दूसरा और कोई प्रिय नहीं। पति के शुक्र से पुत्र की उत्पत्ति होती है, इससे वह प्रिय माना जाता है। पतिव्रताएं सौ पुत्रों से भी अधिक पति को प्रेम पात्र समझती है। उनके मन में यह धारणा कभी दूर नहीं होती। जो असत कुल में उत्पन्न है वही स्त्री पति के इस धार्मिक रहस्य को समझने में असमर्थ है। संपूर्ण तीर्थों में स्नान, अखिल यज्ञों में दक्षिणा दान, पृथ्वी की प्रदक्षिणा, अनेक प्रकार के तप, सभी व्रत, अमूल्य वस्तुदान, पवित्र उपासनाएं तथा गुरु देवता एवं ब्राह्मण की सेवा, इन सभी कार्यों की बड़ी प्रशंसा सुनी है। किंतु ये सब के सब स्वामी के चरण सेवन की सोलहवीं कला की तुलना भी नहीं कर सकते। हे भगवान, आप असंख्य गोपों, गोपियों, ब्रह्मांडों और वहां के निवासी प्राणियों के लिए एकमात्र स्वामी हैं। विश्व से लेकर अखिल ब्रह्मांड, गोलोक का साम्राज्य जो मुझे प्राप्त है, ये केवल आपकी कृपा का ही प्रसाद है। स्त्री स्वभाव मिटता नहीं, अतः मैं आपके रहस्य को न समझकर कभी-कभी इस प्रकार का दुराव कर बैठती हूँ। आप मुझे क्षमा करें। इस प्रकार कहकर श्री राधा भक्ति पूर्वक भगवान श्री कृष्ण का ध्यान करने लगी। प्रेम के कारण उनके आंखों से आंसू बहने लगे। हे नाथ, हे नाथ, हे करुणा निधि उनके मुख से निकल रहे थे। वियोग के कठिन दुख का अनुभव करती हुई वह दैन्य भाव से कह रही थी कि हे प्रभु, अब तुरंत दर्शन देने की कृपा करें। श्री कृष्ण ने प्रकट होकर राधा के विरह ताप को शांत किया। हे मुनि, उस समय का प्रसंग है। श्री राधा की सहचरी सुशीला नाम की जो गोपी थी, जिसे राधा ने गोलोक से च्युत होने के लिए कह दिया था, वहां से चलकर देवी दक्षिणा के नाम से प्रकट हुई। इनके प्रकट होने का प्रसंग इस प्रकार है। दीर्घ काल तक तपस्या करके भगवती लक्ष्मी के विग्रह में उसने स्थान प्राप्त किया। तब अत्यंत कठिन यज्ञ करने पर भी देवताओं के सामने फल उपस्थित नहीं हुआ। वे सभी उदास होकर ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी ने उनकी प्रार्थना सुनकर जगत प्रभु भगवान श्री हरि का ध्यान किया। बहुत समय तक भक्ति पूर्वक ध्यान करने के बाद उन्हें आदेश प्राप्त हुआ। स्वयं भगवान नारायण ने महालक्ष्मी के दिव्य विग्रह से मत्स्य लक्ष्मी को प्रकट किया और दक्षिणा नाम रखकर उसे ब्रह्मा जी को सौंप दिया। ब्रह्मा जी ने यज्ञ संबंधी कार्यों की संपन्नता के लिए देवी दक्षिणा के यज्ञ पुरुष के पास रहने की व्यवस्था कर दी। उस समय यज्ञ पुरुष का मन आनंद से भर गया। उन्होंने विधि के साथ भगवती दक्षिणा की पूजा और स्तुति करी। उन देवी का वर्ण तपाए हुए सुवर्ण के समान था। प्रभा ऐसी थी कि मानो करोड़ों चंद्रमा हो। उनका अत्यंत कमनीय विग्रह मन को मुग्ध कर देता था। कमल के समान मुख वाली वे कोमलांगी देवी कमल जैसी विशाल नेत्रों से शोभा पा रही थी। भगवती लक्ष्मी से प्रकट उन आदरणीय देवी के लिए कमल ही आसन था। शुद्ध चिन्मय वस्त्र उनके शरीर की शोभा बढ़ा रहे थे।
उन साध्वी का होठ सुपक्व बिंबाफल के सदृश था। उन्होंने अपने केश कलाप में मालती के पुष्पों की माला पहन रखी थी। उनके प्रसन्न मुख मुस्कान छाई हुई थी। वे रत्न निर्मित आभूषणों से सुशोभित थी। उनका सुंदर वेश था। उन्हें देखकर मुनियों का मन भी मुग्ध हो जाता था। कस्तूरी मिश्रित चंदन से बिंदी के रूप में अर्धचंद्राकार तिलक लगाकर ललाट शोभा पा रही थी। केशों के समीप सिंदूर की एक छोटी सी बिंदी थी। उनके रहने का स्थान भी जगमगा रहा था। सुंदर नितंब, वृहत श्रोणी, विशाल वक्ष स्थल से वे शोभा पा रही थी। फिर ब्रह्मा जी के कथना अनुसार यज्ञ पुरुष ने उन देवी को अपनी सहधर्मिणी बना लिया। कुछ समय के बाद देवी दक्षिणा गर्भवती हो गई। बारह दिव्य वर्षों के बाद उन्होंने संपूर्ण कर्मों के फलस्वरूप श्रेष्ठ पुत्र पैदा किया। कर्म समाप्त होने पर फल प्रदान करना उस पुत्र का सहज गुण था। अतः वेदज्ञ पुरुष इस प्रकार कहते हैं कि भगवान यज्ञ देवी दक्षिणा अपने पुत्र फल से संपन्न होने पर ही कर्मों का फल प्रदान करते हैं। हे नारद, इस प्रकार यज्ञ पुरुष दक्षिणा तथा फलदाता पुत्र को प्राप्त करके सबको कर्मों का फल प्रदान करने लगे। सब देवताओं के मन में बड़ी प्रसन्नता हुई। वे सभी सफल मनोरथ होकर अपने अपने स्थान को चले गए। मैंने धर्मदेव के मुख से सुना है, अतः तुम भी सुनो। कर्ता को चाहिए कि कर्म करने के पश्चात तुरंत दक्षिणा दे, तभी उसका फल प्राप्त होता है। ये वेदों की स्पष्ट वाणी है। यदि देववश अथवा अज्ञानता से यज्ञकर्ता कर्म संपन्न हो जाने पर तुरंत ब्राह्मण को दक्षिणा नहीं देता तो उस दक्षिणा की संख्या बढ़ती जाती है और साथ ही यजमान का संपूर्ण कर्म भी निष्फल हो जाता है। ब्राह्मण का स्वत्व अपहरण करने से वह अपवित्र मानव किसी कर्म का अधिकारी नहीं रह जाता। उसी पाप के फलस्वरूप उस पातकी मानव को दरिद्र और रोगी होना पड़ता है। लक्ष्मी अत्यंत भयंकर शाप देकर उसके घर से चली जाती है। उसके दिए हुए श्राद्ध को पितर भी ग्रहण नहीं करते। देवता उसकी की हुई पूजा, अग्नि दी हुई आहुति भी स्वीकार नहीं करते। यज्ञ करते समय कर्ता ने दक्षिणा संकल्प कर दी, किंतु फिर दी नहीं, प्रतिग्रह लेने वाले ने भी नहीं मांगा, तो ये दोनों ही नरक के भागी होते हैं। तब नारद मुनि पूछने लगे कि हे प्रभु, दक्षिणाहीन कर्म के फल को कौन भोगता है? साथ ही यज्ञ पुरुष ने भगवती दक्षिणा की किस प्रकार पूजा करी वह भी बताइए। तब भगवान नारायण बोले कि हे मुनिवर, दक्षिणाहीन कर्म में फल ही कैसे लग सकता है? क्योंकि फल प्रसव करने की योग्यता तो दक्षिणा वाले कर्म में ही है। बिना दक्षिणा का कर्म तो बलि के पेट में चला जाता है। पूर्व समय में भगवान वामन बलि के रूप में आहार रूप में इसे अर्पण कर चुके हैं। अश्रोत्रिय और श्रद्धाहीन व्यक्ति के द्वारा श्राद्ध में की हुई वस्तु को बलि भोजन से प्राप्त करते हैं। शूद्रों से संबंध रखने वाले ब्राह्मणों की पूजा संबंधी द्रव्य निषिद्ध और आचरणहीन ब्राह्मणों द्वारा किया हुआ पूजन गुरु में भक्ति न रखने वाला पुरुष का कर्म ये सब बलि के आहार हो जाते हैं। भगवती दक्षिणा के ध्यान स्रोत पूजा की विधि कण्व शाखा में वर्णित है। यह सब मैं तुमसे कहता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। पूर्व समय में कर्म फल प्रदान करने वाली भगवती दक्षिणा जब यज्ञ पुरुष को प्राप्त हुई, तब वे उनके सुंदर रूप पर मोहित हो गई। ऐसी स्थिति में उन्होंने उन देवी की स्तुति करी। यज्ञ पुरुष ने कहा कि हे महाभागे, तुम पूर्व समय में गोलोक की एक गोपी थी। गोपियों में तुम्हारा प्रमुख स्थान था। राधा के समान ही तुम उनकी सखी थी। भगवान श्री कृष्ण तुमसे प्रेम करते थे। कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर राधा महोत्सव मनाया जा रहा था। कुछ कार्यांतर उपस्थित हो जाने के कारण तुम भगवती महालक्ष्मी के दक्षिण कंधे से प्रकट हुई, अतः तुम्हारा नाम दक्षिणा पड़ गया। हे शोभने, तुम इससे पहले परम शीलवती होने के कारण सुशीला कहलाती थी। तुम ऐसी सुयोग्य देवी श्री राधा के शाप से गोलोक से च्युत होकर दक्षिणा नाम से संपन्न हुई और सौभाग्य को प्राप्त हुई। हे सुभगे, तुम मुझे अपना स्वामी बनाने की कृपा करो। तुम ही यज्ञशाली पुरुषों के कर्म का फल प्रदान करने वाली आदरणीय देवी हो। तुम्हारे बिना संपूर्ण प्राणियों के सभी कर्म निष्फल हैं। तुम्हारी अनुपस्थिति में कर्मियों का कर्म भी शोभा नहीं पाता। ब्रह्मा, विष्णु, महेश, दिक्पाल प्रभृति सभी देवता तुम्हारे न रहने से कर्मों का फल देने में असमर्थ हैं। ब्रह्मा स्वयं कर्म रूप हैं, शंकर को फल रूप बतलाया है। मैं विष्णु स्वयं यज्ञ से प्रकट हुआ हूँ। इन सब में सार रूपा तुम ही हो। फल प्रदान करने वाले पर ब्रह्म निर्गुणा भगवती प्रकृति तथा स्वयं भगवान श्री कृष्ण तुम्हारे ही सहयोग से शक्तिवान बने हैं। हे कांते, तुम ही मेरी शक्ति हो। हे वरानने, तुम जन्म जन्मांतर में निरंतर मेरे समीप रहो। मैं तुम्हारे संपूर्ण कार्यों में सहायक देने में सफल रहा हूँ। यज्ञ पुरुष के इस प्रकार प्रार्थना करने पर यज्ञ की अधिष्ठाती देवी भगवती दक्षिणा प्रसन्न होकर उनके सामने उपस्थित हो गई और उन महाभाग यज्ञ को उन्होंने अपना स्वामी बना लिया। यह भगवती दक्षिणा का स्रोत है। जो पुरुष यज्ञ के अवसर पर इसका पाठ करता है या सुनता है या सुनाता है तो उसे यज्ञ के समस्त फल प्राप्त हो जाते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। सभी प्रकार के यज्ञों के आरंभ में जो पुरुष इस स्रोत का पाठ करते हैं उनके सभी यज्ञ निर्विघ्न पूरे हो जाते हैं। भगवती लक्ष्मी के दाहिने कंधे से प्रकट होने के कारण दक्षिणा नाम से विख्यात यह देवी साक्षात कमला की कला है। संपूर्ण यज्ञ यज्ञ आदि कर्मों में अखिल कर्मों का फल प्रदान करना इसका सहज गुण है। यह भगवान विष्णु शक्ति स्वरूपा है, सबने इसकी वंदना करी। ऐसी शुभा शुद्धिता शुद्धि रूपा सुशीला नाम से प्रसिद्ध भगवती दक्षिणा की मैं उपासना करता हूँ।
मंत्र से ध्यान करके विद्वान पुरुष मूल मंत्र से इस वरदायिनी देवी की पूजा करे, पाद्य अर्घ्य आदि वेदोक्त मंत्र के द्वारा अर्पण करें। इसका मूल मंत्र है ओम श्रीम क्लीम ह्रीम दक्षिणाये स्वाहा। शुद्धिजनों को चाहिए कि सर्व पूजिता इस भगवती दक्षिणा की अर्चना भक्ति पूर्वक विधि विधान से करे। हे नारद, इस प्रकार भगवती दक्षिणा का उपाख्यान मैंने तुम्हें सुनाया। यह उपाख्यान सुख, प्रीति, संपूर्ण कर्मों का फल देने वाला है। भूमंडल पर रहने वाले सभी को जो भी व्यक्ति भगवती दक्षिणा के इस चरित्र को सावधान पूर्वक श्रवण करता है, उसके सभी अधूरे कर्म पूरे हो जाते हैं। पुत्रहीन पुरुष गुणवान पुत्र के पिता होने का सौभाग्य प्राप्त करते हैं। जो भार्याहीन है उसे परम सुशीला सुंदरी पत्नी प्राप्त होती है। साथ ही उसका घर कुलीन पुत्रवधु से संपन्न होता है। पुत्र उत्पन्न करना, विनय, मधुर भाषण, पातिव्रत्य तथा शुद्ध आचरण, ये सभी सद्गुण उस पुत्र वधु में रहते हैं। विद्याहीन विद्वान, दरिद्री धनवान, भूमिहीन भूमिवान, प्रजाहीन व्यक्ति श्रवण के प्रभाव से प्रजावान बन जाता है। संकट, बंधु विच्छेद, विपत्ति तथा बंधन के अवसर पर एक महीने तक इसका श्रवण करने से वह पुरुष समस्त विषम परिस्थितियों से छूट जाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इस तरह आज हमने भगवती स्वाहा, भगवती स्वधा और भगवती दक्षिणा के संपूर्ण महात्म्य में पूजा विधि को और मंत्रों को सुना। आशा करती हूँ यह वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।